दोस्तों नमस्कार, आज हम बात करेंगे कि जो बिहार में मनीष कुमार की हत्या की गई है। आज हमारे साथ सुरेश जी हैं। सुरेश जी उस चीज़ को विस्तार से बताएंगे कि किस तरीके से जिहादियों के चंगुल में मनीष कुमार आए। और एक लॉबी है हमारे यहाँ पर, जब किसी तरह का कोई भी ऐसा कांड हो जाता है तो वो बिल से निकल के आ जाते हैं। अगर सिद्दीकी की हत्या तालिबानी कर देते हैं तो वहां पर लानत है गोली को कह दिया जाता है। स्क्रीन काली करने वाले लोग यहाँ पर बहुत जा, बहुत ज़्यादा बड़ी बातें करने लगते हैं, परंतु यहाँ पर अगर एक जिहादी मनीष कुमार को मार देता है तो इस पर सारे लोग चुप्पी साध लेते हैं। सुरेश जी, आपका हमारे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। सर, कैसे देखते हैं कि मनीष है जो आपके पत्रकार हैं, राष्ट्रवादी पत्रकार कहेंगे, तो उसकी आ, कुछ लोग मिलकर के जिहादी हत्या कर देते हैं?
देखिए, कंपैरिजन तो आपने खुद बताया, एक कंपैरिजन मैं और कर देता हूं कि श्रीनगर में बॉम्ब लेकर जाते हुए पत्रकार पकड़ा गया, तथाकथित पत्रकार, आतंकवादी, उसके पक्ष लेने वाले लोग भी है।
हम्म।
आपको ट्विटर पे, सोशल मीडिया पे बहुत बड़ी संख्या मिलेगी।
जी।
लेकिन मनीष क्योंकि सुदर्शन का पत्रकार था इसलिए उसके पक्ष में कोई खड़ा नहीं होगा।
हम्म।
वो लुटियन जोन का हिस्सा नहीं था, वो गरीब था, इसलिए उसके पक्ष में कोई खड़ा नहीं होगा।
हम्म।
ग्रामीण था इसलिए नहीं होगा। और सबसे बड़ा मुद्दा, वो राष्ट्रवादी था, सुदर्शन के साथ जुड़ा हुआ था। तो ये जो हिंदुस्तान में इस प्रकार के लोग हैं, ये लोग हमेशा भेदभाव पहले भी करते आए हैं।
हम्म।
मनीष की हत्या शरीर से तो जिहादियों ने की है, लेकिन ये जो चुप बैठकर ऐसे जिहादियों के पाप को अप्रत्यक्ष रूप से उसके खिलाफ ना बोल के जो समर्थन कर रहे हैं, वो भी दिल्ली के बड़े-बड़े पत्रकार उसके लिए जिम्मेवार है।
हम्म।
इसलिए ये भी चुप्पी वाले भी उतने जिम्मेवार हैं।
सुरेश जी, सबसे बड़ा सवाल तो यहाँ पे यह है कि वो सुदर्शन का पत्रकार था इसलिए मार दिया गया, राष्ट्रवादी था इसलिए मार दिया गया।
आप उनके पिताजी का वीडियो अगर देखेंगे तो उनके पिताजी कह रहे हैं कि ये सुदर्शन की पत्रकारिता ना करें, यही वो लोग चाहते थे।
हम्म।
जब सुदर्शन की पत्रकारिता चालू की तो सबने कहा कि तुमने क्यों लिया, मत करो सुदर्शन, धमकी दी।
हम्म।
हत्या के पंद्रह दिन पहले पिताजी ने और उस रिपोर्टर ने पुलिस में लिखित में कंप्लेंट की है कि मैं सुदर्शन की पत्रकारिता करूंगा तो मुझे जान से मार देंगे, ऐसी धमकी आ रही है।
हम्म। हम्म।
हत्या के तीन दिन पहले अपहरण हुआ तो पुलिस कहती है कि वो तो लड़की को लेके भाग गया, और दूसरी तरफ हत्या हुई, आप माफी मांग रहे हैं।
हम्म। हम्म।
तो पुलिस को इसका मतलब पता था, क्योंकि जिस प्रकार से सुदर्शन पत्रकारिता करता है और देश के गली मोहल्ले तक अभी हम पहुंच रहे हैं, हिंदुस्तान के हम एकमात्र चैनल हैं जिसको एक साल में सोलह जान से मारने की धमकी आई और एक पत्रकार हमारा मारा गया।
हम्म।
ये सारी सोलह मैं वो बता रहा हूं जो हमने पुलिस में लिखित दी है।
हम्म। हम्म।
उसके सिवा अभी आप सुदर्शन के रिसेप्शन पे थोड़ी देर खड़े रहेंगे तो आपको पता चलेगा फ्रंट ऑफिस में कितने फोन धमकियों के। भारत में ही भारत माता की जय, वंदे मातरम कहना, उसके लिए कहने वाले के साथ खड़ा होना कितना बड़ा अपराध है, ये दिखाता है।
सुरेश जी, सबसे बड़ा सवाल तो यहाँ पर यह आता है कि अगर वंदे मातरम की बात करें, अल्लाह अकबर की बात करें, तो ओवैसी संसद में गूंजते हैं और उनका एक ट्वीट आता है, और जो जंतर मंतर पर जो अभी सभा हुई थी, जो देश जोड़ो आंदोलन जो हुआ था, वहां से एक वीडियो क्लिप वायरल हुई कि वो जो विवादित नारा है वो लगाया गया। उन्होंने तो नारा लगाया और यहाँ पे तो सुदर्शन के पत्रकार को काट के दिखा दिया गया।
हाँ, लेकिन कुछ नहीं ना, जबकि वो जो नारे लगे, जो वीडियो आया है वो स्टेज का नहीं है, वो कहीं और किसी भीड़ में खड़े होकर किसी ग्रुप ने किया हुआ है।
हम्म। हम्म।
बावजूद इसके इतना बड़ा आउटरीच हुआ और यहाँ हत्या के बाद भी चुप्पी है।
हम्म।
क्यों? क्योंकि सुदर्शन का है, तो जो धर्म के लिए लड़ेगा उसकी तो मरना स्वाभाविक है, उस पर बोलने की क्या जरूरत है।
हम्म।
मुझे पता चला कि आपकी टीम पर भी कहीं पर हमला हुआ है, धमकी दी है, तो ये तो मतलब हमारा स्वाभाविक है।
हम्म।
क्यों? क्योंकि हमारे साथ खड़े होने वाला कोई नहीं है। किसी भी चैनल के पत्रकार को धमकी दी जाती है तो हम उसके साथ खड़े होते हैं, उस पत्रकार के साथ, वो किसी भी चैनल का पत्रकार हो।
हम्म। बिल्कुल।
हम कहते नहीं, पत्रकार पत्रकार है, चैनल की विचारधारा इधर उधर अलग हो सकती है, पत्रकार की पत्रकार से बातों से बात होनी चाहिए, शस्त्र से नहीं होनी चाहिए।
हम्म। तो सर सबसे बड़ा सवाल तो अब यह है कि अगर पत्रकारों पर इस तरीके के हमले होंगे तो पत्रकारिता का वजूद क्या बचेगा?
कैसे बचेगा? वो ना बचे इसलिए तो हो रहा है। पहले तो क्या हुआ कि अकेला सुदर्शन ही टीवी पे करता था, अब आप जैसे भी और भी लोग देश भर में राष्ट्रवादी पत्रकारिता के यूट्यूब चैनल भी बहुत आ गए।
हम्म। हम्म।
तो अगर इतने लोग भारत माता की जय बोलेंगे, इतने लोग गद्दारों को रोकेंगे, तो फिर तो ये तो बड़ी फौज खड़ी हो रही है ना।
हम्म।
तो भय पैदा करना चाहिए। वो भय पैदा कैसे होगा?
हम्म।
तो सुदर्शन का ही पत्रकार मारा जाएगा तो आप लोगों के मन में खौफ आएगा ना, आप लोग नो गोन जोन में नहीं जाएंगे, आप ऐसे गद्दारों से, मतलब यही तो भय, डर फैलाना है, ये उसी का परिणाम है।
हम्म। हम्म। मैं डर फैलाना चाहते हैं, रोक पाएंगे पत्रकारिता को?
सवाल ही नहीं। और डरने वाले तो है जो डर जाते हैं, इसलिए अपनी भाषा बदल लेते हैं, नाम बदल लेते हैं।
हम्म। हम्म।
हम तो नहीं डरेंगे, हम तो निकले ही बलिदान देने के लिए।
ऐसे पत्रकारों के लिए क्या कहेंगे जो जेब में ग्रेनेड लेके घूमते हैं?
देखिए, यही तो मतलब दुर्भाग्य है ना, कितने लोगों ने, पत्रकारों ने उसके लिए ट्वीट किया है।
हम्म। हम्म।
पत्रकार तो छोड़िए, आतंकवादियों से संबंध जिनके है ऐसा कहा जाता है, या जो गिरफ्तार थे पिछले कुछ दिनों, वो भी उसका बचाव कर रहे हैं कि नहीं वो ग्रेनेड नहीं था उसके पास, मासूम बताया जाता है।
मासूम बता दिया जाता है, और एक पत्रकार की हत्या हो जाती है तो उस पर चुप्पी साध ली जाती है।
ओ, उसको बोल दिया वो जमीनी विवाद था, जमीनी विवाद का कोई संबंध ही नहीं था।
हम्म। हम्म।
पंद्रह दिन पहले ही ये कंप्लेंट की गई है, पकड़ा गया आदमी मुसलमान है, साफ है सब कुछ।
हम्म।
अब पुलिस बैलेंस टैक्टिक्स के लिए और किसी को साथ जोड़े तो वो बात और है।
हम्म। सर सबसे बड़ा सवाल तो यहाँ पर यह होता है कि दानिश सिद्दीकी की हत्या होती है तो उसके लिए पूरा लिबरल गैंग इंटरनेशनल मुद्दा बना देता है।
और अफगानिस्तान में हत्या का हुई, अफगानिस्तान में हत्या करने वाला कौन?
हम्म।
तालिबान। और दोष किस पे दे रहा है? मोदी पे।
हम्म।
ये तो, ये तो इन लिब्रांडों का तमाशा है।
हम्म।
अब मोदी जी का क्या हत्या हुआ इसके हत्या होने में?
हम्म।
लेकिन आपने ऐसा माहौल बनाया और भारत में माहौल बना, अगर बना भी तो यहाँ बना होता, और यह बना होता तो सुदर्शन वाले की नहीं हत्या होती ना, फिर तो बाकी सारे लंबे नाम हैं, हमारी हो रही है।
हम्म। हम्म।
इसका मतलब आपने हिंदुस्तान में हिंदुओं के विरुद्ध, राष्ट्रवादी मीडिया के विरुद्ध एक जहर फैलाया है और हमको हिंदू आतंकवादी, हिंदुओं का हाफिज सईद कहते हैं सुरेश चौहाणके को, और इसलिए हमारा जर्नलिस्ट कहीं दिख जाता है तो फिर जिहादियों को आग बबूला हो जाते हैं, हत्या हो गई बेचारे की।
आरोप तो आपके ऊपर भी लगता है कि सुरेश जी अपने टीवी चैनल के माध्यम से जहर फैलाने का काम करते हैं।
मानो थोड़ी देर के लिए, मानो यह आरोप सच भी है, यह सच नहीं लेकिन मानो सच भी है तो बोल रहा हूं ना, हत्या तो नहीं कर रहा हूं ना, आप तो हत्या करें।
हम्म। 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 आप नारे लगाते हैं, वो गर्दन काटते हैं।
मतलब उन्होंने बोलना भी, हमने बोलना भी अपराध है और उन्होंने करना भी अपराध नहीं है।
हम्म। मनीष के पिताजी का इंटरव्यू देखा तो वो भी एक पत्रकार हैं, बेटा भी जर्नलिस्ट है, तो कहीं ना कहीं खून में है वो, रग रग में बसा हुआ पत्रकारिता।
यस,
जब उनको धमकी दी जा रही थी तो आपसे इस सिलसिले में कुछ बात हुई कि सर मैं नहीं करना चाहता हूं, या आपने उसका हौसला बढ़ाया हो कि तुम करो हम लड़ते रहेंगे?
नहीं, जब वो ज्वाइन करने आया था तो उसने कहा था कि मैं ज्वाइन ना करूं, इसका मेरे ऊपर बड़ा दबाव है, बावजूद मैं ज्वाइन करना चाहता हूं।
हम्म। हम्म।
आप अगर उसके फोटो देखेंगे तो उसने शान से गले में आई कार्ड डाला हुआ है, बैग सुदर्शन के साथ में है, और कई उसके सोशल मीडिया को भी मैंने देखा तो सुदर्शन के आइडेंटिटी के साथ है।
हम्म।
ये पता था, धमकी दी गई तो हुआ क्या है, आजकल के हमारे लोगों को इतनी धमकी आती है कि हर धमकी को अगर हम पुलिस स्टेशन लेकर जाएंगे तो पुलिस भी कहेगी कि भाई पत्रकारिता फिर, फिर क्यों करते हो इतनी धमकियों से, और हमारे लोग डरते भी कम हैं, इसलिए भी धमकी की बात दिल्ली तक हम तक नहीं पहुंची।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन कंप्लेंट की गई थी, उसकी कॉपी थी, हमारे जो बिहार के ब्यूरो चीफ है उन्होंने उसमें हस्तक्षेप किया था।
हम्म।
उसके बाद कम से कम बॉडी रिकवर हुई।
हम्म।
अगर दिल्ली से हम इन्वॉल्व नहीं होते, क्योंकि तीन दिन अपहरण था, तीन दिन, हाँ, और तीन दिन बाद जब डेड बॉडी मिली वो केवल सुदर्शन के प्रयास से मिली।
हम्म। पुलिस तो कहती रही लड़की लेके भाग गया।
एक आंख निकाली है, गर्दन काटी हुई है, तो गर्दन कौन काटता है दुनिया भर में?
हम्म। हम्म।
इसमें सबसे दुर्भाग्यपूर्ण है नेताओं का, और जो अपने आप को पत्रकार कहते हो, किसी भी चैनल में हो, किसी भी अखबार में हो, आपकी लॉयलिटी मालिक के प्रति है या इस मिशन के प्रति।
हम्म।
आपका पत्रकार होना अपने आप में आपके, आपका भाई गया हुआ है, तो ये क्यों नहीं करते?
हम्म। बिल्कुल। सर सबसे बड़ा सवाल यहाँ पे है कि हमने देखा कि देश में विभिन्न विभिन्न अगर प्रदेशों की बात करें तो वहाँ पे किसी की भी हत्या हो जाती है तो कुछ लोग ऐसे हैं हमारे यहाँ सरकारी खजाने को लेकर के पानी की तरह बहाते हैं। इस जगह उन लोगों ने बिल्कुल चुप्पी साधी हुई है, इसलिए कि वो सुदर्शन का पत्रकार था।
इस देश में कोई हिंदूवादी मरे हैं तो उसका कुछ नहीं होता है।
हम्म।
पालघर के साधु मारे गए, क्या हुआ? कुछ नहीं हुआ।
हम्म।
डासना में एक साधु मृत्युशैया पर है, बचेंगे उम्मीद कम है।
हम्म।
क्या हुआ?
हम्म।
यही एक बच्चे को थापड़ मारी, एक झापड़ मारी थी ना केवल, पूरे दुनिया भर में उसका लेकर इतना बवाल किया गया।
हम्म।
आज उसी स्पॉट पर एक साधु लवलुहान है, क्या हुआ?
हम्म।
कोई चर्चा है? अब यही पत्रकार अगर एनडीटीवी का होता, द वायर का होता, द प्रिंट का होता, या जो वामपंथी है उन, उनमें से किसी का पत्रकार होता तो आज क्या होता?
हम्म। पूरा देश सिर पर लेके घूम रहे होते।
सारी अभिव्यक्ति खतरे में आती, मीडिया खतरे में आ चुका होता, मोदी से लेके सबको गाली पड़ रही होती।
हम्म। हम्म।
लेकिन आज ये पत्रकार सुदर्शन का है तो कुछ नहीं हो रहा है।
सर, सबसे बड़ा सवाल है कि अगर 8 अगस्त को डासना देवी मंदिर पर जो महंत थे वो वहां से बिहार से चल के यहाँ ज्वाइन किए, वहां नारा लगाया जाता है काटने का और यहाँ डासना मंदिर में उसका आउट आउटरीच निकलता है और संत पे हमला हो जाता है, आपके पत्रकार पे हमला हो जाता है। मतलब आप नारा लगाएंगे और वो रिजल्ट देंगे।
नहीं, देखिए, नारा लगाने वाले भी कोई मुझे नहीं लगता हिंदुत्ववादी कार्यकर्ता होंगे, क्योंकि वो सस्पेक्टेड एलिमेंट है, अभी तक उनके बारे में कुछ मिला नहीं है।
हम्म। हम्म।
दूसरा, मैं अपने लोगों को भी कहना चाहता हूं कि आप केवल नारे लगाते हैं, करते तो कुछ है ही नहीं।
हम्म। हम्म।
वो सब कुछ करते हैं और नारे मानवता के लगाते हैं, ह्यूमन राइट के लगाते हैं।
हम्म।
मतलब उनके मुंह में और हाथ में दिखाने का कुछ और है और करने का कुछ और है।
वही वही बात कि मुंह में राम बगल में ही छुरी।
आप तो करते तो है नहीं, करते तो है ही नहीं। उनके मुंह में राम कैसे होगा, रहीम होगा ना, और राम वाले तो है ही नहीं।
हम्म। हाँ। हम्म।
तो ये मुंह में रहीम और हाथ में छुरी वाली बात हो करनी पड़ेगी अगर उसकी तुलना ही करनी है कहावत की तो।
हम्म।
तो करते सब है, बोलते नहीं। हमारे अगर कुछ मूर्ख बोलते भी है तो बोलते हैं, करते कुछ नहीं।
हम्म।
ये स्थिति है।
पत्रकारिता की सुरक्षा कैसे होगी?
देखिए, एक तो कानून बनना चाहिए।
हम्म।
इस देश के किसी भी नेता पर अगर गिरफ्तार करना है तो उसको, मेरे ऊपर एस सी एस टी का एफ I R हुआ, आपको पता होगा, राजस्थान में।
हम्म। बिल्कुल।
टीवी पर कुछ बोलने से, जो कि बोला भी नहीं गया, काट पीट कर ट्विटर पे डाला और एफ I R हो गई।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो कानून से सुरक्षा नहीं होगी तब तक आपको किसी भी प्रकार से बचावात्मक, मतलब आपके तरफ से कुछ नहीं है।
हम्म। हम्म।
दूसरा, जमीन पर अगर कोई पत्रकार कंप्लेंट करे तो उस कंप्लेंट को सीरियसली लिया जाए।
हम्म।
और जैसे कहा जाता है कि S C S T atrocities के एक्ट के लिए डी एस पी या ए सी पी लेवल तक वो जांच होती है, वैसे पत्रकार की कंप्लेंट की जांच भी I S I P S level के किसी अधिकारी तक जानी चाहिए, तो गति लेगी।
हम्म। हम्म।
अगर इसमें गति ली गई होती, मनीष ने जिनका नाम लेकर, जिस मियाँ का नाम लेकर कंप्लेंट की थी, अगर उसको पहले ही उठाया होता तो हत्या नहीं होती।
हम्म। तो हत्या नहीं होती। हम्म।
तो इसलिए कानून बने, कानून में सख्त प्रोविजन हो, उसी राज्य के किसी भी मीडिया हाउस के क्यों ना हो, पत्रकार उस कमेटी में हो, वो सुरक्षा के बारे में देखें। आप कोई साधारण राजनीति में आ जाता है उसको सुरक्षा दे देते हो, पत्रकार को क्यों नहीं दे सकते, क्यों नहीं देनी चाहिए?
हम्म। बिल्कुल। तो क्या सुरेश जी की जिम्मेदारी नहीं बनती कि जाकर के हम मंत्रालय से सूचना प्रसारण मंत्री हैं उनसे मिलें?
बिल्कुल, मैं तो मैं तो मैं तो पहले से बोलता आया हूँ।
हाँ।
हमारे प्रयास से एक दो राज्यों में इसके लिए लेकर कानून भी आया है, महाराष्ट्र में भी आया है पत्रकार सुरक्षा को लेकर।
हम्म।
लेकिन केवल सुदर्शन ही क्यों, बाकी लोग क्यों नहीं बोलते?
हम्म।
खास करके तब जब आदमी सुदर्शन का हो।
हम्म।
मैं तो करूंगा ही, इस परिवार का भी हम पूरा साथ देंगे, हम इनके साथ पूरे खड़े हैं।
हम्म।
दिन में जितनी बार चाहे उनके साथ बात हो रही है, सब कुछ जो चाहिए वो सब कुछ इनके लिए किया जा रहा है। लेकिन सबसे ज़रूरी है, हम प्रतिशोध वाले लोग हैं, हम कोई गांधी बाबा के चेले नहीं है कि हत्या वाले को माफ़ करेंगे।
हम्म। हम्म।
हम कानून को कहेंगे कि इस, हम कानून को मानने वाले लोग हैं, कानून के परिधि में इनको फांसी होनी चाहिए, क्योंकि रेयरेस्ट ऑफ रेयर केस है।
हम्म।
फांसी का मृत्युदंड की बात तभी आती है ना जब रेयरेस्ट ऑफ रेयरेस्ट केस है।
बिल्कुल।
आप सुदर्शन या किसी एक चैनल की पत्रकारिता करोगे तो हम मार देंगे, ये रेयरेस्ट केस नहीं है क्या?
हम्म। बिल्कुल।
तो है, इसलिए इस पर फांसी से कम कुछ भी मंजूर नहीं।
तो बाकी चैनल के भी पत्रकार हैं, फील्ड में काम करते हैं, तो उनको आवाज नहीं उठानी चाहिए?
उठाएंगे तो चैनल निकाल देगा, क्योंकि इस वक्त सुदर्शन के साथ खड़ा होना अपराध है।
हम्म। हम्म।
ऐसे मीडिया संस्थान लोगों को निकाल देंगे। पत्रकार को बंदूक का लाइसेंस एप्लीकेशन करते ही दे देना चाहिए।
हम्म।
उसके पास कम से कम सेल्फ डिफेंस के लिए अपना रिवॉल्वर हो, ये किया जाए, मतलब जो तात्काल स्वरूप में किया जाए।
हम्म। बिल्कुल।
दूसरा, उसको धमकी मिलने पर उसका इन्वेस्टिगेशन तय सीमा के अंदर सात दिन, आठ दिन, दस दिन के अंदर पूरा किया जाए।
हम्म। हम्म।
तीसरा, अगर वो किसी के खिलाफ गलत कंप्लेंट कर रहा है, ऐसा साबित होता है, तो आप उसको भी सजा दो, पत्रकार को भी, क्योंकि मिसयूज ना करें।
हम्म। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
चौथा, जब उनके ऊपर किसी प्रकार का क्राइम हो तो जैसे आप एट्रोसिटीज में पहले गिरफ्तारी और फिर जांच करते हैं, सेम पत्रकार को सुरक्षा दी जाए।
बिल्कुल।
इतना तो चार चीजें तो मिनिमम की जा सकती
सुरक्षित होकर के वो निडर होकर, निर्भीक होकर के पत्रकारिता कर सकता है।
है। बिल्कुल, जब डर है तो पत्रकारिता नहीं हो सकती, निडर है तो ही पत्रकारिता हो सकती।
हम्म। बिल्कुल। तो आगे का कदम क्या होगा सुरेश जी का?
बस जो बातें मैंने आपको कही है, इसका हमने एक पूरा मैनिफेस्टो बनाया है और हम भारत सरकार को और राज्य सरकारों को देंगे।
हम्म। हम्म।
आपने देखा होगा मैंने जितने भी ट्वीट किए, हमने राज्य सरकार, गृह मंत्रालय, प्रसारण मंत्रालय, तीनों को इसमें इन्वॉल्व किया है।
हम्म।
और आज मैं गृह मंत्री जी को, गृह राज्य मंत्री जी को मिलने भी जा रहा हूँ, जो कि बिहार से ही है, तो उनको इसको लेकर हम आवेदन भी देंगे।
हम्म। हम्म। आर्थिक सपोर्ट कैसे मिलेगा परिवार को?
देना चाहिए राज्य सरकार ने।
हम्म।
यही अगर कोई दूसरा होता यहाँ पर तो क्या होता, अब तक तो लाखों करोड़ रुपए दिए जा चुके होते।
दूसरे राज्यों के मुख्यमंत्री भी उठ के पहुंच जाते हैं।
हाँ हाँ, वहाँ पहुँच चुके होते। अगर ये सियासत डेली जैसे पेपर का होता, जो मुसलमानों की बात उठाता है, उनका होता, द वायर का होता, प्रिंट का होता, एनडीटीवी, मैं नहीं कहता उनके पत्रकारों के साथ भी हो, मैं तो कहता हूँ किसी के भी पत्रकार के साथ नहीं होना चाहिए।
हम्म। हम्म।
लेकिन अगर होता तो अब तक वहाँ पर क्या स्थिति होती और आज क्या स्थिति है, दुर्भाग्यपूर्ण है, ये ठीक नहीं है।
हम्म। बिल्कुल ठीक, आप हमारे साथ जुड़े इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।